हेलो दोस्तों, मेरे YouTube channel Dr. Sam's Biology में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे सिंथेटिक लीथल जीन्स क्या होते हैं। ये एक्चुअल में एक इंटरेक्शन है, एक टाइप ऑफ जेनेटिक इंटरेक्शन है। इस इंटरेक्शन के अंदर जब कोई भी दो जीन प्रेजेंट टुगेदर, मतलब साथ में प्रेजेंट है कोई भी दो जीन, और जो जीन क्या है, नॉन एलिलिक, मतलब अलग-अलग जीन है, कोई भी दो जीन जब साथ में प्रेजेंट हैं वे क्या कोज करते हैं, डेथ कोज करते हैं। तो ऐसे जीन एक्चुअल में ये क्या होते हैं, दो जीन होते हैं सिंथेटिक लीथल। कोई भी दो जीन है नॉन एलिलिक है, अगर वो साथ में प्रेजेंट है एक ऑर्गेनिज्म में तो वो क्या करे, कोज करेंगे, डेथ कोज करेंगे। इसको एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल से समझते हैं। हमारे पास मान लीजिए दो जीन है, ए जीन और बी जीन, दोनों वाइल्ड टाइप जीन है। अब ये दोनों साथ में प्रेजेंट है, ऑर्गेनिज्म लिविंग है। अब इसमें मान लीजिए ए की म्यूटेटेड फॉर्म को हम शो कर रहे हैं ए नेगेटिव से, ए माइनस, और दूसरा क्या है, नॉर्मल है, वाइल्ड लाइफ है, तब भी ऑर्गेनिज्म क्या करेगा, नॉर्मली लाइव होगा। अब इसका उल्टा थर्ड केस में ए मान लीजिए हमारे पास वाइल्ड टाइप है और बी जो है वो म्यूटेटेड है, तब भी ऑर्गेनिज्म नॉर्मली जीवित रहेगा। लेकिन फोर्थ केस के अंदर अब मान लीजिए ए की भी म्यूटेटेड फॉर्म जीन की और बी की भी, इसकी भी म्यूटेटेड फॉर्म, दोनों ये जीन प्रेजेंट है यहां पे, ए नेगेटिव और बी नेगेटिव, ये जीन है, दोनों की ही क्या है, म्यूटेटेड फॉर्म है, वाइल्ड टाइप की म्यूटेटेड फॉर्म है, ये प्रेजेंट है, तो ये क्या कोज करेगा, डेथ। तो यहां पे आप देखेंगे कौन सा gene, A negative gene and B negative genes, in genes को क्या बोला जाएगा, सिंथेटिक लीथल्स। इनको लीथल, सिंथेटिक लीथल कहा जाएगा। क्यों? क्योंकि जब देखिए यहां पे देखिए, अगर अकेला ए नेगेटिव है डेथ कोज नहीं कर रहा है, अकेला बी नेगेटिव है डेथ कोज नहीं कर रहा है, लेकिन जब ये दोनों साथ में है डेथ कोज कर रहे हैं। That means ये क्या है, ये क्या कर रहे हैं दोनों साथ में, डेथ। That means क्या हुए, ये सिंथेटिक लीथल है। तो ये इसका एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल। इसका क्लासिकल एग्जांपल सिंथेटिक लीथल का हमें मिलता है ड्रोसोफिला में। ड्रोसोफिला के अंदर दो जीन होते हैं, एक तो होता है बार जीन और एक होता है ग्लास जीन। अब बार जीन को हम यहां शो कर रहे हैं बी से और ग्लास को जी से। अब ये है वाइल्ड टाइप, अब इसको जी से शो कर रहे हैं। अब ये दोनों वाइल्ड टाइप हैं, ड्रोसोफिला जीवित रहेगा। अब ये पहला केस है। दूसरे केस में अगर जो बार जीन है वो है म्यूटेटेड है, बी नेगेटिव से हम शो कर रहे हैं, और जी जीन जो है वो नॉर्मल है, ये जीवित होगा। और तीसरे केस के अंदर इसका रिवर्स, बार जीन नॉर्मल है और जी क्या है, म्यूटेटेड है, तब भी ड्रोसोफिला जिंदा रहेगा। लेकिन फोर्थ केस में दोनों ही जब म्यूटेटेड है, बार भी म्यूटेटेड है और ग्लास भी म्यूटेटेड है, दोनों जीन म्यूटेटेड जब है तो ये क्या कोज करेगा, डेथ कोज कर देगा। तो यहां पे इन दोनों जीन्स को, कौन कौन से जीन्स, बी नेगेटिव जीन्स और जी नेगेटिव, ये दोनों जीन इनको क्या बोला जाएगा, सिंथेटिक लीथल्स। क्यों बोला जाएगा? क्योंकि ये दोनों जीन जब साथ में है ये डेथ कोज कर रहे हैं। तो ये होता है हमारा सिंथेटिक लीथल। ये एक टाइप का इंटरेक्शन है दो जीन्स का, और कोई भी दो जीन नॉन एलीलिक जीन है, जब वो साथ में प्रेजेंट होंगे किसी भी ऑर्गेनिज्म में, वो क्या करेंगे, डेथ कोज करेंगे। तो हमारे पास हाइपोथेटिकल एग्जांपल के अंदर ये दो जीन है, ए नेगेटिव बी नेगेटिव, ये दोनों जीन जब साथ होंगे ये क्या करेंगे, डेथ कोज करेंगे। तो ये क्या हुए, सिंथेटिक लीथल। इसका क्लासिकल एग्जांपल ड्रोसोफिला में मिलता है हमें। ड्रोसोफिला में कौन कौन से जीन, बार जीन और ग्लास जीन। अब ये जीन दोनों बार जीन और ग्लास जीन की म्यूटेटेड फॉर्म, बार नेगेटिव और ग्लास नेगेटिव, ये जीन दोनों प्रेजेंट है तब तो ये डेथ कोज कर रहे हैं, तो इनको क्या बोला जाएगा, सिंथेटिक लीथल जीन्स।